हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अविनाश कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel SAHI SALAH।
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you.
तो भाई आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं PUBG PC Lite के लिए एक नया emulator। आप लोगों का काफी ज्यादा कमेंट आया था कि भाई कोई ऐसा emulator बताओ जहां पे हम pubg mobile lite को खेल पाएं और अच्छी तरीके से खेल पाएं लो डिवाइस में भी। तो मुझे यहाँ पे एक emulator मिला, तो मैं उस emulator पे भाई करीब 2 दिन से गेम खेल रहा हूँ और 2 दिन तक मैंने उसे अच्छी तरीके से यूज करके देखा है, मुझे कोई दिक्कत नहीं आया। दिक्कत सिर्फ एक ही है कि pubg mobile lite को emulator पे ज्यादा लोग नहीं खेलते हैं और emulator प्लेयर ज्यादा नहीं है pubg mobile lite का। तो वहां पे आपको बहुत लेट से मैच स्टार्ट होगा, करीब 5 मिनट लग जाएगा, कभी तो 10 मिनट भी लग जाएगा, कोई ठीक नहीं कितना देर भी लग सकता है, क्योंकि वो गेम को सिर्फ लोग मोबाइल पे खेलते हैं, emulator प्लेयर उसका बहुत कम है, तो वहां आपको जल्दी से प्लेयर नहीं मिलेंगे गेम खेलने के लिए। तो यही एक दिक्कत है वहां पे। बाकी सब सही है, वहां पे आपको की मैपिंग भी नहीं करना पड़ेगा, ऑटो की मैपिंग आपको वहां मिलता है, same to same game loop में जैसा है उस तरीके से आपका की मैपिंग वहां पे मिलता है और वो की मैपिंग आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा, किसी चीज का कमी नहीं रहेगा। तो मैं आपको वही emulator के बारे में बताने वाला हूँ और मैं आपको यहाँ दिखाऊंगा अपने स्क्रीन पे। और हाँ, गेम प्ले नहीं दिखा पाऊंगा भाई क्योंकि मैच बहुत लेट से स्टार्ट होता है, 5 मिनट 10 मिनट लग जाते हैं, कभी कभी 15 मिनट भी लग जाता है, तो भी गेम स्टार्ट नहीं होता है। तो मैं गेम प्ले नहीं दिखाऊंगा, बट आपको मैं वो गेम रन करके जहाँ पे बंदा आपका प्लेयर जो है वो खड़ा रहता है ना, वहां तक मैं आपको जरूर पहुंचा दूंगा। तो आप उसके बाद उस गेम को खेल सकते हो। अब ये मत पूछना भाई कि इस पे आईडी बैन हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, सही emulator है, कोई आईडी वगैरह आपका बैन नहीं होगा। और हाँ भाई, इस गेम में आप फेसबुक से लॉगिन नहीं हो पाओगे। आपको यहाँ पे साइड में दिख रहा है गूगल प्ले, आप यहाँ से लॉगिन हो पाओगे। आप फेसबुक से लॉगिन करोगे तो आपको वहाँ पे बीजी सर्वर का एक एरर बार बार आएगा, तो आपको यहाँ गूगल प्ले से लॉगिन करना है और वहाँ से आपको गेम खेलना पड़ेगा। आप फेसबुक से नहीं खेल पाओगे, इस बात को आप लोग ध्यान में जरूर रखना। तो भाई चलो मैं आपको गेम को स्टार्ट करके यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, ठीक है, और अपना memu emulator जो है उसको भी स्टार्ट करके दिखा दे रहा हूँ। वीडियो को स्किप मत करना, कुछ इंपॉर्टेंट बात भी है, वरना आपका memu नहीं चलेगा और इसमें गेम भी नहीं चलेगा। तो ये बात आप लोग को ध्यान में रखना है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना बिना स्किप किए। जो मैं आपको मेथड बता रहा हूँ आप उसे ही फॉलो करना, ठीक है ना। तो चलो वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हम अपना विंडो पे हैं और ये रहा हमारा memu emulator और इस पे हम अपना गेम को रन करेंगे। और भाई इसे डाउनलोड कहाँ से करना है, तो आप सिंपल सा जाओ यार यहाँ क्रोम ब्राउजर में जा करके आप सर्च करना memu emulator, तो आपको वहाँ पे ये emulator मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ पे जा करके ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हो इसको। तो भाई जब आप इसे डाउनलोड करेंगे तो 7.1.6 वर्जन शायद आपको डाउनलोडिंग दिखाएगा।
इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे। लेकिन जब आप उसे इंस्टॉल करोगे ना तो वो आपको लॉलीपॉप वर्जन दे देगा भाई, लॉलीपॉप आपको दे देगा वो 5.1, तो उसमें आपका गेम नहीं चलेगा। अब आप सोचोगे यार ये emulator ही खराब है और बहुत बंदे इसे इसी वजह से रिजेक्ट मार दिए कि हम इंस्टॉल करते हैं भाई 7.5.1। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपको 7.1 को इंस्टॉल करना है और उसमें आपको PUBG को चलाना है। तो देखो भाई, आपको इसे कहीं पर भी इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल करने के बाद आपके पास 3 एप्लीकेशन आपको दिखेगा, ठीक है, memu का एक ये वाला और एक यहाँ पे दिखेगा जिसे मैंने हटा दिया है, और एक यहाँ पे, 3 मिलेगा आपको। एक आपका रहेगा वो चाइनीज लैंग्वेज में सब कुछ रहेगा, तो उससे आपको मतलब नहीं रखना है। एक और रहेगा वो आपको इंग्लिश लैंग्वेज में रहेगा, और ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, ये है भाई इंजन। तो भाई हम लोग इसमें स्टार्ट करेंगे pubg mobile lite को। तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करते हैं और देखो कुछ इस टाइप के आपके सामने आएगा। अब मैं यार यहाँ पे आपको क्लोज करके दिखा रहा हूँ क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा था मेरा बैंडी कैम। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा बैंडी कैम है बट वो वर्क नहीं कर रहा था इसमें, क्योंकि यहाँ पे हम विंडो के साथ साथ एंड्रॉयड भी यूज कर रहे थे, तो वहाँ पे मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग वर्क नहीं किया, इसलिए मैं आपको मोबाइल से ही रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ। तो आप यहाँ पे देखोगे तो कुछ इस टाइप का आपका ये इंजन स्टार्ट यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे आप देख लो memu, और इसका साइज कुछ 779 MB का है। पावर इसका ऑफ करके मैंने रखा है और वो ऑफ ही रहता है भाई, सभी में वो ऑफ ही रहता है। तो ये देखो यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो दोनों को। और ये नीचे में मैंने डाउनलोड किया ना भाई 4.90 GB का जो ये दिख रहा है, तो ये मैंने अलग से इंस्टॉल किया है memu एंड्रॉयड 7.1 64 बिट। तो ये आपको करना है 64 बिट वाला, क्योंकि आप अगर ये इस पे चलाओगे ना memu जो आपका ऊपर वाला है 779 MB का, तो उसमें आपका नहीं चलेगा गेम। मैंने ट्राई किया है, इसी वजह से मेरा 2 दिन वेस्ट हुआ इस वीडियो को बनाने में, वरना ये वीडियो 2 दिन पहले ही अपलोड होता है चैनल पे। तो इसी के सर्च करने में मुझे बहुत देरी लगा और मैं वीडियो जल्दी से बना नहीं सका। तो देखो आपको इसको इंस्टॉल करने के लिए ना 4.1 को इंस्टॉल करने के लिए तो memu आपको ये वाला स्टार्ट करना है। स्टार्ट करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे दिखेगा यहाँ पे। तो आप यहाँ पे नीचे आओगे ना, एकदम नीचे में, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा भाई कि न्यू का ऑप्शन है, ये देखो न्यू। तो भाई आप जब न्यू पे क्लिक करोगे ना यहाँ पे, तो आपको कुछ इस टाइप का यहाँ पे और भी ऑप्शन शो होगा। तो यहाँ पे आप देख लो, जहाँ पे आपको थंब दिख रहा है लाइक का ऑप्शन यहाँ येलो कलर का, तो वहाँ एंड्रॉयड 5.1 लिखा हुआ है, है ना, और आपके में यही इंस्टॉल है जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो आपको एंड्रॉयड 7.1 64 बिट को डाउनलोड करना है यहाँ से। तो आप ये डाउनलोड कर लो, ये करीब आपका वही यार 1 GB का फाइल होगा और आप इसे डाउनलोड करना। इसको डाउनलोड कर लेने के बाद ये यहाँ पे शो हो जाएगा। जिस तरीके से मेरे पास यहाँ पे दो ठो शो हो रहा है, उसी तरीके से आपको भी यहाँ पे शो होगा। तो आपको यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करना है। ये देखो यहाँ पे स्टार्ट है ना, तो आप स्टार्ट पे जब क्लिक करोगे तो आपका memu emulator start हो जाएगा। तो भाई अब मैं अपना मोबाइल को स्टैंड पे होल्ड कर दे रहा हूँ ताकि ज़्यादा सेक ना हो, अच्छा नहीं लगता है वो वीडियो। तो आपको पता चल गया कि 7.1 कहाँ से इंस्टॉल करना है हमको और उसमें PUBG को इंस्टॉल करना है। हम लोग यहाँ वेट कर लेते हैं जब तक ये स्टार्ट होता है। अब देखो हमारा यहाँ emulator पूरी तरीके से स्टार्ट है हमारे सामने। और यहाँ पे देखो भाई आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में, वहाँ पे आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, फिर आप यहाँ से गेम को डाउनलोड कर पाओगे। और ये देखो एकदम स्मूथ चलता है। आप देखो लेफ्ट राइट में जिस तरीके से कर रहा हूँ उस तरीके से ये हो रहा है, कोई लेग का आपका झंझट नहीं है। और अगर आप वो जो फर्स्ट वाला स्टार्ट करोगे ना तो आपका इतना फास्ट मूवमेंट ही नहीं होगा, वो बहुत ज़्यादा लेग करता है वो। तो आपको 7.1 ट्राई करना है। अब आप देख सकते हो मैंने पहले से ही pubg mobile lite को यहाँ इंस्टॉल करके रखा है। अगर आपने नहीं किया तो आप प्ले स्टोर से इसे कर लो। और प्ले स्टोर से इंस्टॉल करने के बाद भाई आपको इसको चालू कर लेना है। आप यहाँ पे देखो मेरा pubg mobile lite चालू होने वाला है। और ये गेम भाई अच्छा है, बहुत अच्छा है, ग्राफिक्स क्वालिटी इसका काफ़ी अच्छा मिल रहा है यहाँ पे। चलो मैं इसको फुल स्क्रीन कर लेता हूँ ताकि ज़्यादा अच्छा लगे। तो भाई pubg mobile आपके सामने स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हो pubg mobile lite, यहाँ पे लाइट शो हो रहा है यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये लोगो, कोई ये मत सोचना भाई एडिटिंग वगैरह मैंने कर दिया है, क्योंकि आपके सामने गेम स्टार्ट हो रहा है। मैंने यहाँ पे कुछ कट नहीं किया है, वीडियो लंबा बन रहा है लेकिन प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूँ भाई, क्योंकि सभी लोग कट करके वीडियो बनाते हैं और उसी बीच भाई अपना मैजिक दिखा देते हैं वो लोग और आपको बोलते हैं कि गेम मैंने चला दिया है, बट मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ और आपके सामने गेम स्टार्ट होने वाला है, आप देखना। यहाँ पे ये नोटिस आता है भाई, कोई बात नहीं है, इससे इसको हम कट करेंगे। ये देखो हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है आपके सामने। और यहाँ पे कुछ सिल्वर BS मिलता है इसमें अलग ढंग से, मैंने इसे कभी खेला नहीं है तो उतना नॉलेज मुझे इसका नहीं है। और सीजन शायद इसमें 7 अभी चल रहा है। और यहाँ पे गोल्डन का स्किन, चलो ये सब कट कर देते हैं। तो आप देख सकते हो मेरा जो कैरेक्टर है मैंने इसे कल ही बनाया था और मेरे पास कोई कपड़ा वपड़ा नहीं है भाई। तो भाई मेरे पास यही कैरेक्टर है भाई, यही कपड़ा है और क्या बताऊँ, यहाँ पे कुछ भी नहीं है मेरे पास, एकदम लंगा पुंगा हूँ मैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हो गेम हमारा यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। और भाई यहाँ पे कोई दिक्कत वगैरह नहीं है, आप गेम स्टार्ट करो। यहाँ पे मैं स्टार्ट करके देख रहा हूँ बट यार बहुत टाइम लगता है, करीब 10 मिनट 15 मिनट लग जाता है भाई, तो इतना टाइम कौन इंतजार करेगा यार। तो गेम तो आपके सामने स्टार्ट है ना, अब जाओ और इस गेम को एंजॉय करो emulator पे। ये देखो यहाँ पे आपको की मैपिंग के लिए दिया हुआ है ये वाला, इस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ की मैपिंग शो होगा। आप अपने हिसाब से, हर एक बंदा जानता है भाई की मैपिंग कैसे किया जाता है। तो भाई ये जो माउस का पॉइंटर आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, तो इसको हाइड करने के लिए आपको कंट्रोल प्रेस करना पड़ेगा अपना कीबोर्ड में, तब जाके ये हाइड होगा और फिर आप माउस से अपना एनिमी को कंट्रोल कर पाओगे। देखो भाई यहाँ पे 1.3 मिनट हो चुका है लेकिन मैच स्टार्ट नहीं हो रहा है। वजह ये है कि emulator प्लेयर ज़्यादा नहीं है pubg mobile lite का, तो आप लोग भाई अगर खेलना चाहते हो तो इसका प्लेयर बढ़ाओ ताकि आप लोग इसमें गेम खेल सको। और हाँ भाई, ग्राफिक्स सेटिंग अगर आपको मैं बता दूँ तो मैं स्मूथ और एक्सट्रीम पे खेल रहा हूँ, जो इस टाइप का आपको क्वालिटी मिल रहा है। और भाई बहुत ही मस्त गेम है यार, ये भी गेम बहुत ही अच्छा है, लो डिवाइस में एकदम लाजवाब गेम है ये। इसमें 50 बंदे आपको मिलते हैं। I hope guys आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आप मेरा वीडियो नहीं विश्वास देखते हो। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय।